नमस्कार, Drishti IAS की न्यूज़ में आपका स्वागत है। मेरा नाम है नील और जिस खबर की चर्चा आज हम कर रहे हैं वो खबर नहीं है, वो एक कहानी है, चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर की कहानी। हम देखेंगे कि इस कहानी की चर्चा आज हम क्यों कर रहे हैं, बट बहरहाल इस कहानी का प्रारूप ये रहेगा। हम सबसे पहले जानेंगे कि आज इन न्यूज़ में ये कहानी कहाँ से आ गई, यानी ये बात चर्चा में क्यों है। हम फिर जानेंगे चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, हम जानेंगे सिकंदर के बारे में, अलेक्जेंडर के बारे में, सिकंदर महान के बारे में। कई बार आपके मन में सवाल आता होगा कि ये सिकंदर और अलेक्जेंडर एक साथ नाम क्यों लिए जाते हैं, अलेक्जेंडर को सिकंदर क्यों कहा जाता है। अगर ये सवाल आपके मन में आता है तो आखिर में हम इसका भी जवाब देने की कोशिश करेंगे। हम इतिहासकारों का मत जानेंगे किस बारे में कि ये महान शब्द कहाँ से आया, कैसे तय होता है कि सिकंदर ज़्यादा महान है, चंद्रगुप्त मौर्य के नाम के आगे महान क्यों नहीं लगता। इस तरह की बातों पर इतिहास लेखन क्या कहता है, हम इसकी बात करेंगे। और फिर हमेशा की तरह आपके सामने एक प्रश्न होगा उत्तर लेखन के अभ्यास के लिए। तो कहानी की शुरुआत करते हैं। कहानी की शुरुआत इससे करते हैं कि कहानी का मौका कैसे मिला। कभी-कभी नेताओं से भी गलतियां हो जाती हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक बयान दे दिया कि सिकंदर को महान क्यों कहा जाता है, चंद्रगुप्त मौर्य को महान क्यों नहीं कहा जाता है, जबकि चंद्रगुप्त मौर्य ने तो सिकंदर को हराया था। बहरहाल नेताओं से भी गलतियां हो जाती हैं। जैसा हमने कहा, हमें कहानी सुनाने का एक मौका मिल जाता है। हमारी जनरल अवेयरनेस के लिए भी ये महत्वपूर्ण कहानी है, भारत के इतिहास से जुड़ी एक महत्वपूर्ण कहानी है। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य समाज की स्थापना करते हैं 321 बीसी में, बिफोर क्राइस्ट में। आजकल इसको बीसीई लिखा जाता है, यानी बिफोर कॉमन एरा। ये नई टर्मिनोलॉजी है। तो बहरहाल 321 बीसीई में चंद्रगुप्त मौर्य, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य साम्राज्य की स्थापना करते हैं और कहा जाता है कि ये पहला साम्राज्य है जो पूरे भारत, असल में दरअसल लगभग पूरे भारत का पहली बार एकीकरण करता है। हम आगे देखेंगे तो क्या होता है। ग्रीक स्रोतों में हमें चंद्रगुप्त मौर्य का एक दूसरा नाम मिलता है, सेंड्रोकॉटस। कई बार पूछा भी जा चुका है, तो हमें जानकारी होनी चाहिए। बहरहाल ग्रीक स्रोतों में इसका नाम क्यों आया, सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य का नाम क्यों आया, इसकी भी हम बात करेंगे। बट बहरहाल उनका नाम वहां पे ये मिलता है। और उसी साम्राज्य से एक और बहुत महत्वपूर्ण पर्सनैलिटी इस टाइम पीरियड में जुड़ी थी, जिनका नाम था चाणक्य, जिनको कौटिल्य या विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। और उनका एक बहुत बड़ा ग्रंथ है अर्थशास्त्र, जिसका नाम अर्थशास्त्र है लेकिन असल में पॉलिटिकल ट्रीटीज है, मतलब कि राजनीति विज्ञान से जुड़ी पुस्तक है। और उसकी रचना के लिए उनको याद किया जाता है। मौर्य समाज मौर्य साम्राज्य की स्थापना में भी चाणक्य का बहुत इंपॉर्टेंट योगदान था और इस साम्राज्य में गंगा और सिंधु के मैदानों को नियंत्रित किया, यानी भारत के बंगाल तक पहुंचता है और दूसरा छोर जो सिंधु के मैदान है, इंडस के रिवर्स हैं, अफगानिस्तान को लगभग छूता हुआ इलाका, वहां तक के एरिया को इसने, इस साम्राज्य ने एकीकृत किया। जैसा कि आप यहाँ भी देख सकते हैं, पूरब में बंगाल और पश्चिम में अफगानिस्तान तक इस साम्राज्य की बाउंड्री थी। इसकी सबसे इंपॉर्टेंट जो सिटीज थी उनमें तक्षशिला शामिल था, उज्जैन शामिल था और उनकी राजधानी पाटलिपुत्र, उसके बारे में हम जानते हैं। आधुनिक पटना माना जाता है कि पाटलिपुत्र वहीं पर अवस्थित थी। तो ये हो गया मोटा मोटा चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य की शुरुआत, जिसको हम मौर्य साम्राज्य मानते हैं। बौद्ध ग्रंथ क्या कहते हैं इनके बारे में? वो कहते हैं कि क्षत्रिय वंश से ये संबंधित थे। ब्राह्मण ग्रंथ कहते हैं कि शूद्र वंश से संबंधित थे। हालांकि हमें ध्यान के रख, अगर हमें जानना ही है कि इसमें क्या महत्वपूर्ण है, तो ये महत्वपूर्ण है कि ये अलग अलग ग्रंथ अलग अलग बातें क्यों कर रहे थे। इसलिए कर रहे थे क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म को माना जाता है कि अपने जीवन के अंत में प्रश्रय दिया। कहा तो ये भी जाता है कि जीवन के अंत में उन्होंने जैन धर्म अपना लिया, भद्रबाहु के साथ वो दक्षिण में चले गए अपना साम्राज्य त्याग कर अपने पुत्र को देकर। तो उनके जो बेटे आए उन्होंने आजीवकों का आजीवकों को बहुत प्रश्रय दिया और उनके बेटे यानी अशोक महान ने बौद्धों का साथ दिया। तो माना जाता है कि इसलिए जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं वो मौर्यों को बहुत अच्छी नज़र से नहीं देखते और संभवतः इतिहासकार कहते हैं इस कारण से उनको शूद्र कहा गया। तो इतिहास की नज़र इस लिहाज से महत्वपूर्ण है। बौद्ध ग्रंथ इनको क्षत्रिय मानते हैं। ग्रीक और भारतीय स्रोत क्या कहते हैं कि इस बात पर उनमें महत्व है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के अंत, अंतिम सम्राट सम्राट घनानंद को पराजित किया और उनकी राजधानी पाटलिपुत्र पर कब्जा किया और मगध के राजा बन गए। और इस साम्राज्य ने पहली बार लगभग पूरे दक्षिण एशिया को, जिसमें अफगानिस्तान, आधुनिक अफगानिस्तान, आधुनिक पाकिस्तान और आधुनिक भारत आते हैं लगभग, क्योंकि कहीं कुछ हिस्सा नहीं भी आता है, तो लगभग उस पूरे दक्षिण एशिया को एकीकृत किया। और इसने इस साम्राज्य को, इस एकीकरण ने इस साम्राज्य को बहुत मजबूती प्रदान की। कई सुधार किए गए क्योंकि पहली बार इस प्रकार का एकीकरण हुआ था। पूरे साम्राज्य में एक ही करेंसी थी, एक प्रकार के नियम थे, तो व्यापार में सुधार हुआ। कृषि को चाणक्य अर्थव्यवस्था का आधार मानते थे, तो कृषि में भी कई सुधार लाए गए। इसके अलावा मापन की पद्धतियों का मानकीकरण किया गया ताकि एक छोर से लेकर दूसरे छोर तक जो मापने या के पैमाने हैं, जो पैमाइश है, वो समान रूप से हो सके, कंफ्यूजन कम हो सके, उसकी बात हुई। क्योंकि एक बहुत बड़ा साम्राज्य था तो उसके पास अधिशेष यानी सरप्लस भी था, बड़ी संख्या में सरप्लस था। अगर बड़ी संख्या में सरप्लस होता है तो ही बड़ी सेना रखी जा सकती है, तो बड़ी सेना के रखरखाव की योजना बनाई गई।
और इसके बाद हमारी कहानी का वो मोड़ आता है जहां पर हम चर्चा करेंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य और ग्रीक्स के बीच इंटरेक्शन कहां से शुरू होता है। तो गंगा के मैदानों पर जब चंद्रगुप्त मौर्य ने अपना साम्राज्य स्थापित कर लिया तो कहा जाता है कि उन्होंने उत्तर पश्चिम, जो भारत का नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर है, उसकी ओर अपनी नज़र दौड़ाई, क्योंकि वो बड़ा ही वल्नरेबल फ्रंटियर था, हमेशा रहा, बाद के सालों में भी रहा। भारत पर अधिसंख्य हमले उसी ओर से हुए। तो ऐसे में वहां पे नजरें दौड़ाई। क्यों दौड़ाई? क्योंकि कुछ साल पहले ही अलेक्जेंडर, सिकंदर, जानेंगे क्यों अलग अलग थे या क्यों एक थे, यहां से वापस लौटा था। वापस लौटा था तो अपने पीछे जो साम्राज्य छोड़ गया उसके बाद बत्तीस साल की उम्र में मर गया सिकंदर। सिकंदर के मरने के बाद उसके साम्राज्य को लेकर लड़ाइयां हुई, उसका साम्राज्य कई हिस्सों में बटा। जो हिस्सा भारत के हिस्से को छूता था वो सेल्यूकस के हिस्से में आया और वो भारत के नॉर्थ वेस्ट की साइड, अफगानिस्तान, मकरान, बलूचिस्तान जो कि आज के पाकिस्तान में है, इस हिस्से को छूता था। तो इस हिस्से की रक्षा का प्रबंध करना चंद्रगुप्त मौर्य ने जरूरी समझा। तो चंद्रगुप्त मौर्य भी उधर गए और इधर सेल्यूकस भी इस हिस्से पर अपना हक जताता हुआ, भारत के नॉर्थ वेस्ट पे अपना हक जताता हुआ आ पहुंचा। युद्ध अवश्यंभावी था, युद्ध हुआ और इस बार युद्ध में ग्रीक्स ने मुंह की खाई। इस बार क्यों कह रहा हूं, हम आगे जानेंगे कि इससे पहले जब सिकंदर आया था तब भी एक भयंकर युद्ध हुआ था और उस बार पासा जो है वो ग्रीक्स के पक्ष में पलटा था, उन्होंने विजय पाई थी। तो बहरहाल इस युद्ध में सेल्यूकस निकेटर हारे। सेल्यूकस निकेटर ने संधि की। इस संधि में वैवाहिक संबंध भी स्थापित हुए, यानी चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस की बेटी से शादी की और इसके अलावा सेल्यूकस ने अपना एक एम्बेसडर, जो कि पहला ग्रीक अकाउंट, पहला यूरोपियन अकाउंट, पहला पश्चिमी अकाउंट भारत के बारे में जिन सोर्सेज से मिलता है उसमें वो है मेगस्थनीज की इंडिका। तो मेगस्थनीज नाम के अपने दूत को पाटलिपुत्र की कोर्ट में नियुक्त किया अपने एम्बेसडर के तौर पर, और गिफ्ट के तौर पर चंद्रगुप्त मौर्य ने 500 हाथी सेल्यूकस को दिए। मजाक का विषय नहीं है कि 500 हाथी दिए, क्योंकि सेल्यूकस के लिए 500 हाथी बहुत महत्वपूर्ण साबित हुए। सेल्यूकस खुद खुद उन युद्धों में बंधा हुआ था जो अलेक्जेंडर का साम्राज्य टूटने के बाद हो रहे थे कि अब अलेक्जेंडर के साम्राज्य पर कब्जा किसका रहेगा। तो उस युद्ध में इन हाथियों ने बहुत निर्णायक भूमिका निभाई। तो बहरहाल ये तो रहा सेल्यूकस के युद्ध का नतीजा। अब आगे कुछ जान लेते हैं सिकंदर के बारे में, क्योंकि जो एक नेता ने बात कही है, गलती से ही सही उसमें सिकंदर का नाम ले लिया है उन्होंने, हालांकि सीधा संबंध चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर के बीच नहीं था।
ऐसा कुछ लोग मानते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य सिकंदर की सेना के विषय में जानता था। कुछ नाटकों में और कुछ लिटरेचर में ये भी कहा गया है कि उनकी मुलाकात भी हुई थी, बट वो अतिशयोक्ति इतिहासकार मानते हैं, बट उतना मानते हैं कि ग्रीक वे ऑफ फाइटिंग को आ, सिकंदर आ, की जो सेना जब भारत आई थी तो चंद्रगुप्त ने उसको जाना था, उसको बहुत नज़दीक से देखा था और सिकंदर के लौटने के बाद उसने नंद साम्राज्य पर हमला किया, उसको पराजित किया और फिर काबिज हो गया। तो उन दोनों के बीच में छः सात सालों का, पाँच छः सात सालों का एक अंतराल है। बहरहाल फिर भी सिकंदर किंग फिलिप मैसिडोनिया, आज जहाँ पे ग्रीस है, वहाँ पे इनका जन्म होता है। किंग किंग फिलिप द्वितीय के यहाँ इनका जन्म होता है और बीस की उम्र में ही ताजपोशी हो जाती है। ताजपोशी क्यों हो जाती है? क्योंकि किंग फिलिप द्वितीय की हत्या हो जाती है। इस हत्या को कौन करता है, इससे भी तार जुड़े हैं सिकंदर की विश्व विजय के और इस बात के भी कि अलेक्जेंडर को सिकंदर क्यों कहा जाता है, पर उसकी चर्चा हम बाद में करेंगे। बहरहाल 20 साल की उम्र में ताजपोशी के बाद अगले 10 सालों में सिकंदर ने पश्चिम एशिया और उत्तरी अफ्रीका में कई कैंपेन किए और उसके बारे में एक भविष्यवाणी माना जाता है कि की गई थी कि वो कभी हारेगा नहीं, और वो हारा भी नहीं। 327 में वो सिंधु नदी को पार करके भारत की ओर आ गया। उससे पहले उसने पूरे फारस को जीता, पर्शिया को जीता, गौगाबेला की प्रसिद्ध लड़ाई हुई, वहां पे राजा देरियस को उसने हराया। राजा देरियस का माना जाता है कि साम्राज्य भारत के सिंध वाले हिस्से को छूता था, सिंध उनका एक प्रांत था। तो अलेक्जेंडर यहां तक आ गया और उसने कहा कि अब वो इस साम्राज्य तक तो जीत ही चुका है, यानी भारत के बाउंड्री को उसने माना कि आधिकारिक तौर पर मैं जीत चुका हूं, अब मैं भारत पे भी हमला करूंगा। तो सबसे पहले तक्षशिला सामने आया, वहां के राजा ने आत्मसमर्पण कर दिया। उस राजा ने सिकंदर की सुजरैनिटी को, आधिपत्य को स्वीकार कर लिया। अगला राजा आता है जो उसके बाद के इतिहास में अमर हो गया। राजा पोरस ने झेलम नदी के तट पर लड़ाई करना स्वीकार किया, आत्मसमर्पण से इनकार किया। एक बड़ा युद्ध होता है जिसको इतिहास में हाइडेस्पीज का युद्ध कहा जाता है। झेलम को ग्रीक सोर्सेज में हाइडेस्पीज कहा गया है, इसलिए इस युद्ध को हाइडेस्पीज का युद्ध कहा जाता है। इस युद्ध में ग्रीक सेना ने पहली बार हाथियों का सामना किया। वो चमत्कृत थे कि कोई ऐसा जानवर, इतना विशाल जानवर, इतने डिसिप्लिन्ड तरीके से युद्ध में भागीदार बन सकता है। बट बहरहाल कुछ लोग मानते हैं कि किस्मत का तकाजा था, कुछ लोग मानते हैं कि ग्रीक सेना इसलिए बहुत मजबूत थी क्योंकि कई सालों से युद्ध करती आ रही थी। बहरहाल एक तूफानी रात में जब ये युद्ध होता है और बारिश की रात थी तो हाथी बहुत अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाए उस युद्ध में और उस युद्ध में पोरस हारता है। उसके बाद पोरस के साथ क्या बर्ताव हुआ वो अलग कहानियों और इतिहास का मुद्दा है। बट बहरहाल इस युद्ध के बाद पांचवी नदी तक जब पहुंचता है, पंजाब की पांचवी नदी पे ब्यास पे सिकंदर पहुंचता है, तो उसकी सेना अब आगे बढ़ने से इनकार कर देती है। इनकार क्यों करती है? कुछ लोग मानते हैं, कयास लगाते हैं, कयास ही है क्योंकि हम जानते नहीं हैं। कयास क्या है कि नंद साम्राज्य की शक्ति के बारे में सबने सुन रखा था और पोरस जैसे एक छोटे राजा ने सिकंदर को जितनी बड़ी चुनौती दी, उससे अनुमान लगाया से, सेना ने कि अगर नंद साम्राज्य से हम लड़ाई करते हैं तो वो कितनी भयंकर लड़ाई होगी और क्या हम जीत पाएंगे। इसके अलावा एक और साम्राज्य की बात होती है जो नंद, नंद साम्राज्य के थोड़ा ही आगे यानी बंगाल, आधुनिक पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के कुछ हिस्से में था। वहां पर भी एक हाथियों से सुसज्जित बड़ी सेना का आधिपत्य माना जाता था। तो इन सभी सेनाओं से कहा जाता है कि सिकंदर की सेना के मन में थोड़ा संदेह था अपनी सफलता को लेकर, उन्होंने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। सिकंदर ने बहुत कोशिश की, अपने प्रसिद्ध भाषण भी दिए जो माना जाता था कि सेनाओं के उत्साह को चरम पे पहुंचा देते थे लड़ाइयों से पहले। उस दिन वो भाषण काम नहीं आए, भाषण काम नहीं आए, सेना वापस लौटने लगी। सिकंदर ने सेनाओं को दो हिस्सों से भेजा, एक सेना का भाग मेसोपोटामिया की ओर रवाना किया और कुछ हिस्से के साथ पर्शिया, पर्शिया यानी आधुनिक ईरान, ईरान के सूसा में पहुंचा और घर वापसी करते हुए रास्ते में ही बेबीलोन यानी आधुनिक बगदाद में सिकंदर चला गया, खाली हाथ चला गया। बत्तीस साल महज उसकी उम्र थी। तो एक सवाल पूछा जाता है कि क्या महान हमने सिकंदर को इसलिए कहा क्योंकि उसने बहुत ज़्यादा विजय पाई? तो ऐसा नहीं है कि महान केवल सिकंदर को कहा गया है आज तक के इतिहास लेखन में। दरअसल जो पुराना इतिहास लेखन था वो बहुत ज़्यादा बादशाहों पर फोकस्ड था। आज भी अमूमन जनता यही मानती है, लोग यही मानते हैं कि इतिहास मतलब राजा रानियों और लड़ाइयों का जिक्र। इतिहास अब नहीं हो माना जाता ऐसा। बट फिर भी क्योंकि पुराना इतिहास लेखन राजाओं पर, बादशाहों पर केंद्रित था, तो जो बादशाह बहुत बड़ा साबित हुआ, अकबर बहुत बड़े साबित हुए, राजा राज चोला बहुत बड़े साबित हुए, अशोक बहुत बड़े साबित हुए, इन सभी को महान इनके साथ जोड़ा गया। अशोक महान कहा गया, अकबर महान कहा गया, राजा राज महान कहे गए। सिकंदर भी उसी प्रकार से महान कहा गया। नवीन इतिहास लेखन में बदलाव आया है। पहली बात तो राजा राजा की बात आज भी होती है, उतनी ही होती है जितनी होनी चाहिए। यानी राजा था, लेकिन राजा के अलावा उस समय में और बहुत कुछ था। एक पूरा समाज था, धर्म था, कला थी, संस्कृति थी, अर्थव्यवस्था थी, राजनीति थी, इन सब के इंस्टीट्यूशंस थे। इतिहास आज उन सब की बात ज़्यादा करता है, उन सबको तवज्जो ज़्यादा देता है, राजा को भी देता है, बट अब राजा केंद्र में नहीं है, राजा भी इतिहास का अब एक हिस्सा है। तो इस चलते महान कहने की प्रथा इतिहास लेखन से जा रही है। लोग आज भी सवाल पूछ रहे हैं कि अमुक को महान क्यों कह रहे हो, दूसरे को महान क्यों नहीं कह रहे हो। ये लोगों की ग्रंथियां हैं, इतिहास इस ग्रंथि से अब दूर जा रहा है।
इसके अलावा महानता पर नए प्रश्न भी इतिहास अब खड़े करता है, पूछता है कि क्या इतनी एट्रोसिटीज़, इतनी आ, कई तरह के क्रूर काम करने वाले बादशाहों को क्या महान कहा जा सकता है, या कोलंबस को, जो कि कई लोग कहते हैं कि एक प्रकार से एक लुटेरा भी था, या कई वो समुद्री खोजकर्ता जो एक प्रकार से लुटेरे भी थे, क्या उनको महान कहा जाए? इस प्रकार के सवाल अब इतिहास खड़े करता है। इतिहास ये भी पूछता है कि गुप्त साम्राज्य क्या सच में गोल्डन एज था, जबकि समाज में अभी भी बहुत ज़्यादा इनइक्वालिटी थी, समाज के सभी वर्ग तो धनाढ्य नहीं हो गए थे, तो क्या स्वर्ण युग सबके लिए स्वर्ण युग होता है? क्या स्वर्ण युग सच में स्वर्ण युग होता है? अब इतिहास इस तरह के सवाल पूछता है। इसकी व्याख्या अलग अलग तरह से लोग करते हैं। इतिहास के जो सच में जिनकी इच्छा है इतिहास को जानने की, वो इनको संजीदगी से देखते हैं। जिनकी इच्छा महज ये मानने में है कि सब कुछ पहले ही महान था और अभी महान नहीं है, उनकी, उनका इंटरेस्ट इतिहास के इन प्रश्नों में ज़्यादा नहीं होता है। बहरहाल इससे पहले कि हम प्रश्न की ओर बढ़ें, हमने वादा किया था कि कहानी है कि सिकंदर और अलेक्जेंडर में क्या ताल्लुक है। तो बहरहाल हुआ ये कि हर देश खुद को बहुत महान मानता है, भारत भी मानता है, ईरान भी मानता है, मानना भी चाहिए। हो सकता है ऐसा करने से जो एम है, वो आइडियल्स हैं, आदर्श हैं, उस देश के बड़े रहते हैं, तो मानना भी चाहिए। तो उस देश, हर देश को अपनी हारों को कबूल करने में बड़ी दिक्कत होती है। तो पर्शिया, डेरियस पर्शियन एम्पायर का हेड था, पर्शिया के एम्पायर को सिकंदर ने हरा दिया। तो वहाँ का जो इतिहास लेखन हुआ उसमें सबसे प्रमुख प्रसिद्ध किताबों में से एक है फिरदौसी की शाहनामा, ग्यारहवीं शताब्दी में पूरी हुई, महमूद गजनवी ने कमीशन की थी। तो फिरदौसी की शाहनामा में भी इसका जिक्र है, दूसरी किताबों में भी इसका जिक्र मिलता है इस कहानी का, जो मैं बताने जा रहा हूँ कि ईरान के उन कहानीकारों ने कहा कि नहीं नहीं, हमें सिकंदर यानी कोई ग्रीक आके कैसे हरा सकता था। तो उन्होंने कहा कि असल में अलेक्जेंडर जो था वो पर्शियन ही था, एक पर्शियन राजा की शादी हुई थी एक ग्रीक राजकुमारी से। वो ग्रीक राजकुमारी की गंध को बर्दाश्त योग्य बनाने के लिए उस पर संदर यानी चंदन का लेप लगाकर उसको राजा के सामने प्रस्तुत किया गया था। उस राजा, उस, उस रानी को वो राजा, फारस का राजा, पर्शिया का राजा, ईरान का राजा बाद में निकाल देता है। वो रानी जो थी असल में फिलिप की बेटी थी, ऐसा इन कहानियों में जिक्र है। तो वो रानी गर्भवती हैं और फिलिप के पास वापस लौटती हैं और उस बच्चे का जन्म होता है जो असल में देखा जाए तो फारसी हुआ इस कहानी के मुताबिक। और क्योंकि उस राजा ने चंदन का लेप लगाया था उस रानी पर उसकी गंध से निजात पाने के लिए, तो उसको संदर, इस्कंदर या फिर सिकंदर कहा जाता है। तो असल में इन कहानियों के मुताबिक सिकंदर एक पर्शियन ही था और इसीलिए वो पर्शिया के राजा को हरा पाया और उसकी जीत असल में फारस की ही जीत थी। तो बहरहाल ये कहानी थी, हो सकता है बहुत इंटरेस्टिंग लगे भी, हो सकता है ना भी लगे। बहरहाल आपके सामने प्रश्न यूपीएससी की तैयारी के लिए ये है, मौर्य साम्राज्य के संदर्भ में सिकंदर और सेल्यूकस के भारत पर आक्रमण एवं उनके परिणामों की चर्चा करें। आपने इनकी बिंदुवार बातें सुनी थी, इन बिंदुओं को आप वापस सोचें, उत्तर लेखन का अभ्यास करें। मिलते हैं इन न्यूज़ की अगली कड़ी में।